दोस्तों, जब भी हम किसी कंपनी में नौकरी करते हैं, जॉब करते हैं, तो उसके बाद हमारी सैलरी से हमारा कुछ पैसा कट जाता है और हमारे pf account में हमारा जो कंपनी है वो जमा करती रहती है। तो गाइस, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अपना balance time to time check नहीं करते हैं कि उनका pf में कितना balance अभी जो है जमा हुआ है। तो इस वीडियो में आप जानेंगे कि कैसे आपको जो है अपना pf balance को चेक करना है। यहाँ पर मैं आपको बेसिकली चार बहुत ही आसान तरीके बताऊंगा और किसी न किसी तरीके से आप अपना pf का balance चेक कर पाएंगे कि आपकी कंपनी ने आपके नाम पर कितना पैसा अब तक जमा किया भी है या नहीं किया है। सारी जानकारी आपको पूरी देखनी है ध्यान से, ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना रहे, आप जो है इजीली समझ पाओ और सीख पाओ। हेलो दोस्तों, मेरा नाम नवीन है, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel humsafar tech. तो चलिए सीखते हैं।
दोस्तों, pf balance और pf passbook चेक करने का सबसे पहला जो तरीका है उसके लिए आपको अपने फ़ोन पर ब्राउज़र ओपन करना है, जैसा कि क्रोम ब्राउज़र अभी मैंने ओपन किया हुआ है। अब आप यहाँ पर सर्च करेंगे epf passbook. Search करते ही आपके सामने बहुत सारे रिजल्ट आएंगे, लेकिन जो पहली वेबसाइट है passbook dot E P F India dot G O V dot in, आपको इस वेबसाइट के ऊपर क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपके सामने यहाँ पर जो है वेबसाइट खुलकर आ जाएगी। यहाँ पर आपको अपना uan number, universal account number को एंटर कर लेना है। यहाँ पर आपका पासवर्ड जो भी है एंटर कर लेंगे और ये कैप्चा आपको नज़र आ रहा है, इसको आपको यहाँ पर फिलअप करना है। बहुत बार ये कैप्चा हमें समझ में नहीं आता है तो हम यहाँ से इसको क्लिक करके रिफ्रेश करके चेंज भी कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों हमने सारे की सारी डिटेल्स को फिलअप कर लिया है। उसके बाद हम साइन इन पर क्लिक कर लेते हैं। अब यहाँ पर हम लॉगिन कर चुके हैं। उसके बाद आपको सबसे टॉप पर नजर आएगा कि यहाँ पर एक passbook का ऑप्शन है, आपको passbook के ऊपर क्लिक कर लेना है। अब गाइज यहाँ पर बिल्कुल नया अपडेट है कि अभी देखिए यहाँ पर आप जाएंगे सेलेक्ट मेंबर आईडी में, तो जितनी भी कंपनी में आपने जॉब किया होगा आपको उस कंपनी का एक अलग से मेंबर आईडी जनरेट होता है। क्योंकि दोस्तों जिस भी कंपनी में आप जॉब करते हैं ना, वहाँ पर हर कंपनी का एक अपना मेंबर आईडी होता है, लेकिन आपका जो uan नंबर है, यूनिवर्सल अकाउंट नंबर है, वो सेम ही रहता है। तो जिस भी कंपनी में आपने लास्ट टाइम जॉब करी है, उससे पहले करी है, तो जिसकी भी passbook आपको चेक करनी है आपको सबसे पहले उसको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आप देख पाएंगे यहाँ पर एम्प्लॉय का कॉन्ट्रीब्यूशन कितना है, जो हमारा कॉन्ट्रीब्यूशन है, साथ ही साथ में एम्प्लॉयर का कितना है, यहाँ पर इंटरेस्ट कितना मिला है मुझे अब तक, साथ ही साथ में मैंने कितना पैसा ट्रांसफर किया है एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में, और यहाँ पर जो है pf विड्रॉल कितना किया है वो भी आपको नजर आ रहा होगा। चलिए हम नीचे आते हैं। यहाँ पर आप देख पाएंगे कि हमारा जो भी कंट्रीब्यूशन है, जैसे एम्प्लॉय का शेयर बारह परसेंट होता है, साथ ही साथ में एम्प्लॉयर का शेयर थ्री पॉइंट सिक्स परसेंट होता है और पेंशन में एट पॉइंट थ्री थ्री परसेंट होता है। तो सारा का सारा डिटेल्स आपको यहाँ पर दिख जाएगा। अगर आप passbook को download करना चाहते हैं तो download एज पीडीएफ पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको download फाइल पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपका जो है passbook download होकर आ जाएगा। चलिए हम इसको ओपन कर लेते हैं। तो गाइज इस तरीके से यहाँ पर आप passbook को download कर लेंगे।
pf balance चेक करने का दूसरा तरीका गाइज ये है कि आपको अपने फ़ोन पर उमंग ऐप को download कर लेना है और यहाँ पर अगर आपका अकाउंट है तो आप डायरेक्टली यहाँ पर यूजर नेम अपना पासवर्ड को एंटर करके लॉगिन कर लेंगे। अगर आपने अकाउंट नहीं बनाया है तो आप डायरेक्टली यहाँ पर जो है रजिस्टर here पर क्लिक करेंगे, अपनी बेसिक डिटेल को फिलअप करेंगे, आपका मोबाइल नंबर है जो जो यहाँ पर मांगता है उसको फिलअप करके आप यहाँ पर डायरेक्टली जो है लॉगिन कर लेंगे। तो हमने यहाँ पर पहले से अकाउंट बना के रखा हुआ है तो डायरेक्टली हम अपना मोबाइल नंबर और अपना एम पिन को एंटर करते हैं और डायरेक्टली इस एप्लीकेशन में लॉगिन हो जाते हैं। लॉगिन होने के बाद आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस यहाँ पर होम पेज का नजर आएगा। नीचे आप नजर आएगा आपको ऑल सर्विसेज, तो आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना है। सबसे ऊपर आपको सर्च का एक आइकन नजर आएगा राइट साइड में। अब आपको यहाँ पर लिखना है epfo. जैसे आप यहाँ पर सर्च करेंगे आपके सामने ये वाला ऑप्शन आएगा, तो आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर epfo की बहुत सारी अलग-अलग सर्विसेज हैं, तो यहाँ पर हमें बेसिकली अभी balance चेक करना है, तो उसके लिए यहाँ पर ऑप्शन है व्यू passbook. तो आपको सिंपली व्यू passbook के ऊपर क्लिक करना है और जो भी आपका uan नंबर है यानी कि यूनिवर्सल अकाउंट नंबर, तो आप यहाँ पर उसको एंटर कर लेंगे। अगर आप अपना uan नंबर भूल चुके हैं तो आपको कैसे पता करना है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, आप बाद में उस वीडियो को जरूर देखना। तो जैसे हमने यहाँ पर अपना uan नंबर एंटर कर लिया है, उसके बाद हम करेंगे गेट ओटीपी का एक ऑप्शन है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है आपके pf account के साथ में, उस पर एक ओटीपी आएगा, वन टाइम पासवर्ड, ठीक है। तो आपका नंबर रजिस्टर्ड होना चाहिए आपके pf account के साथ में, इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो ओटीपी आ चुका है, हम इसको सिंपली सबमिट करेंगे। जैसे हम सबमिट करते हैं, यहाँ पर आपने जितनी भी कंपनी में जॉब किया होगा आपको यहाँ पर कंपनी अलग-अलग दिख जाएगी। जैसे मेरे केस में दो कंपनी में मैंने जॉब करी है तो दो कंपनी यहाँ पर शो कर रही है। अगर आपने एक में करी तो आपको एक शो करेगा, ज़्यादा करी है तो उतनी कंपनी यहाँ पर शो करेगी। तो यहाँ पर लास्ट वाली कंपनी मेरी ऊपर वाली है तो इसको मैं क्लिक कर लेता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पर आपकी passbook आपको दिख जाएगी। अब आप नीचे आएंगे लास्ट में तो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि एम्प्लॉय का शेयर कितना है। एम्प्लॉय का मीन्स होता है जो जॉब करने वाला पर्सन है, जैसे कि हम लोग हैं जो जॉब करने वाले पर्सन है, उन, उनका शेयर कितना है। अभी यहाँ पर आपको टोटल अमाउंट दिख जाएगा। उसके अलावा एम्प्लॉयर का शेयर कितना है, जो आपकी कंपनी है एम्प्लॉयर, उसका शेयर टोटल कितना हुआ है अब तक जमा, वो आपको दिख जाएगा। साथ ही साथ में पेंशन का कंट्रीब्यूशन कितना है, पेंशन का जो अमाउंट होता है वो आपको यहाँ पर नजर आएगा। अगर आप अपने passbook को download करना चाहते हैं तो आपको सिंपली नीचे download का एक ऑप्शन नजर आएगा, आपको सिंपली download पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपका passbook download हो जाएगा, चाहे तो आप इसको किसी को भी शेयर कर सकते हैं। अब यहाँ पर pf balance चेक करने का तीसरा तरीका यह है कि pf का यहाँ पर एक मोबाइल नंबर है, उस पर आपको कॉल करना होता है। कॉल करेंगे तो ऑटोमेटिकली कॉल कट हो जाता है, यानी कि मिस कॉल वाली ये service है ये। फिलहाल दोस्तों जैसे आप इस पे कॉल करते हैं ना, ऑटोमेटिकली कट हो जाता है और उसके बाद आपका जो डिटेल होता है balance का वो आपको एसएमएस के थ्रू मिल जाता है। फिलहाल दोस्तों यहाँ पर कुछ दिक्कतें चल रही है, इस वजह से यहाँ पर एसएमएस नहीं आ पा रहे हैं, लेकिन कुछ टाइम बाद अगर आप ट्राई करेंगे तो आपका इजिली ये काम हो जाएगा। अब pf balance चेक करने का चौथा तरीका ये है कि आपको सिंपली अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से एक नंबर पर एसएमएस भेजना है, तो आपको double seven three eight two double nine eight double nine पर एसएमएस करना है। और एसएमएस आपको क्या करना है, आपको एसएमएस में लिखना है कैपिटल बड़े अक्षरों में आपको लिखना E P F O H O space E N G. E N G का मतलब होता है कि आपको इंग्लिश में डिटेल वापस चाहिए। अगर आप हिंदी में चाहे चाहते हैं तो आपको एच I N लिखना है कैपिटल में और आपको सेंड कर देना है। जैसे ही दोस्तों यहाँ पर सेंड होगा उसके बाद जो है आपको 15 से 20 सेकंड में आपको रिप्लाई में मैसेज आ जाएगा और जो भी आपका balance है ना वो आपको नजर आएगा कि आपके pf में कितना balance है। फिलहाल दोस्तों ये वाली service भी यहाँ पर जो है प्रॉब्लम आ रही है यहाँ पर, लेकिन कुछ टाइम बाद अगर आप ट्राई करेंगे तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी और आपको एसएमएस आना भी स्टार्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप चार अलग-अलग तरीके से अपना pf balance जो है घर बैठे चेक कर पाएंगे। आपको वीडियो कैसा लगा comment करके जरूर बताएं और वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर कीजिएगा।